खबर उन्नाव से है संसद सत्र में नेता प्रतीपक्ष राहुल गांधी ने एक बयान में कहा हिंदू नफरत से भरा है वो 24 घंटे हिंसा के बारे में सोचता है हाला कि इस पर आपत्ती जताते हुए सदर में ततकाल प्रधान मंत्री मोदी ने उठकर टोका लेकिन देश में सियासी पाराच चड़ चुका है इसी क्रम्य उन्नाव के बड़े चौराहे पर नरसेवा नारायन सेवा के संस्थापक वा भाजपानेता विमल दुएदी के नेतरत में पदादिकारियों द्वारा प्रधर्शन करते हुए राहुल गांधी के पोस्टर पर कालिक पोती वा राहुल गांधी मुर्दाबाद की नारे लगाए विमल दुएदी ने मीडिया से बातचीट में कहा जब आहर डाल नहरू खुद को एक्सिडेंटल हिंदू कहते थे तो फिरोस के पोते और कटर कैथुले के साई सोनिया गांधी के पुत्र राहुल गांधी से हिंदूों के विशय में अच्छे विचार की उमेद ही बेमानी है मुस्लिम तुष्टिकरण की चैंपियन कॉंग्रेस के इसी नेता ने अपनी सरकार में हिंदू आतंकवात का जूटा नरेटिव गढ़ने का प्रयास किया था चब इस ग्यारे आतंकी हमले को आरेसेस से जोडने का प्रयास किया था अगर कचाथ जिंदा ना पकड़ा गया होता तो शायद हिंदू समाच पर ये आरवप लगा ही चुके थे सांध्वी प्रग्या करनल पुरोहित असीमा नंद जी को जूटा फसाकर ये हिंदू विरोधी होने की पुष्टी कर चुके हैं अंग्रेस ने अमेरिकी राज़ दोट से कहा था कि भारत के लिए चुनौती इस्लामिक आतंकवाद नहीं भगवा आतंकवाद है जबकि उसी समय हर देश के हर शहर में धमाके होते थे आतंकी हमलों से देश का हर राज लहुलुहान था तक सब्यों में समाँ सर्व करते हूं कि राजनीती सरह के ब्राहुल गांडी सनातन और हिंदू समाज को ही करने खाम करते हैं अगर किसी और धर्म को प्रिया होता तो सैथ कुछ और दिखरा होता। मैं लगातार आप सबके माध्यम से यही अपिल करना जाता हूँ कि राहूल कान्दी जैसे नेताओं का इस देश में कोई काम नहीं है तो हिंदू ही इत्री बात करेगा वही देश में राज़ करेगा